नमस्कार, मेरा नाम है मीनल और माय आट्याट में आपका स्वागत है कुछ रिष्टे ऐसे होते हैं जो तूट कर भी पूरी तरह से तूट नहीं पाते ऐसी ही कुछ रिष्टों की कहानी है मिले आज की एक अबिता आशा है कि आपको ज़रूर पसंद आएगे आखों की पड़्टों से जाकती उमीदे बेवजा राहों को ताकती उमीदे यूं तो सदियों तक इंतिसार किया है मैंने तुम्हारा तुम्हें पाल गया फिर भी तुम्हें पाने की उमीद यूं लगता है जिन्ते की हर रोज छोती है तुम्हें यूँ तो लगता है कि जिन्तगी हर रोज चूती है तुम्हें यूँ तो तुम्हारी मौजूद की हर पल में महसूस होती है जे शाग पर करूंदा बना कर बसते हैं परिप्दे जब जब उड़ जाते हैं क्यूं हैरान रह जाती है आखे मुझे पांकर भी तुमने मुझे कभी पाया नहीं तुम्हें खोब कर थी जैने अब तक तुम्हें खुआया नहीं कोई अंच है जो बीते पलों की दुहाई दे रहा है कोई अंच है जो बीते पलों की दुहाई दे रहा है कोई अंच है जो शाय का आखे पढ़ चुका है आज तुम्हारी अब तक फुट से छुटी नहीं तोर हमारे प्यार की शाय तुमसे दूपी नहीं बराते हैं जो बातनि जाने क्यों परस्ते नहीं बाते जो उमीद दिलाती है यौर रिश्थिकूर की बगती नहीं कि तुम्हारे प्यार के बल साथ शायद चकाते रिश्थें की लेकिन साथ में लाना कुछ नाम लावटी वक्त, लिके में और यादों की संदूग को करते में आना चाहते हूँ ना तो छोड़ आना खुद को कि वागती में आना चाहते हो तो छोड़ आना खुद को क्योंकि पाकर तुम्हें अक्सर पूल चाहती हो ने कि पाकर तुम्हें अक्सर में पूल चाहती हो गुद को कि पाकी में आना चाहते हो तो रुख देना वक्त कितार को क्योंकि यूँ ही नहीं मिलता है ठहराव और सुकून उन्स की राह पर क्योंकि यूँ ही नहीं मिलता ठहराव और सुकून उन्स की राह पर उन्स का मतलब होता है अटाच्मेंट लगाओ धन्यवाद आशा है कि आज की मेरी अरजना आपको जरूर पसलाई होगी आपके दिल को भी ये उसी तरह से छूगई होगी जिस तरह से जब मैंने ये लिखी तो मेरे दिल को छूगई अगर आपको अगर आपको ये कविता पसंद आई है तो प्लीज सादा से जादा लोगों के साथ शेयर कीजिए अपनी प्रतिक्रियां प्लीज कमेंट्स बढ़ाएं क्योंकि आपके कमेंट्स पढ़ने का मुझे हमीशा इंपिजार रहता है जब भी आप सब्सक्राइब कर तो प्लीज बेल आइकन प्रेस करना मन भूलिएगा कि आपको नए वीडियो के नोटिफिकेशन तुरंथ मिलते रहेंगे और अगर आप मुझे और चाहना चाहते हैं तो प्लीज इंस्टाग्राम पर फॉल्व किजेगा मेरा इंस्टाग्राम है मीनल्स आर्ट्यार आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगे दन्यवाद फिर मिलेंगे